गुड इवनिंग साथियों, Gyan Ghar यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। BPSC tre फेज तीन दशमलव ओ का साइंस का प्रैक्टिस सेट चल रहा है। आपका क्लास यानी आप वन टू फाइव के लिए हो सकते हैं, सिक्स टू एट के लिए हो सकते हैं, नाइन टू टेंथ के लिए हो सकते हैं, या इलेवन ट्वेल्थ साइंस स्ट्रीम की बात करें फिजिक्स की हो सकते हैं, केमिस्ट्री, बायोलॉजी। बायोलॉजी में दो आपका केमिस्ट्री, सॉरी बोटनी और जोलॉजी, उन सभी के लिए जो आपका साइंस सिलेबस जो पोर्शंस होगा उन सभी के लिए बहुत ही बेनिफिशियल, बहुत ही कारगर। इससे बाहर क्वेश्चन का दायरा नहीं जा सकता है। क्वेश्चन इसी के बीच घूमता हुआ, चक्कर लगाता हुआ नजर आएगा। जिस प्रकार मैंने आपसे बताया ब्लू शिफ्ट और रेड शिफ्ट क्या होता है, तो ये जो सेट है एग्जाम का बिल्कुल ब्लू शिफ्ट है, मतलब एग्जाम का क्वेश्चन और Gyan Ghar का जो सेट कराया जा रहा है बिल्कुल करीब आता हुआ नजर आएगा। ये बात आपको कैसे पता चलेगा, तो प्रूफ तो मैं दे चुका हूँ। इससे पहले यानी फेज टू की बात करें तो उसमें जो क्वेश्चंस आया Gyan Ghar के ही तरफ से आया। जो कटअप बताया गया, जितना Gyan Ghar ने कटअप दिया उतना ही आया आपका। अब बात है फेज थ्री का, और जो री एग्जाम यानी कैंसिल जो हुआ है उसमें वही बात करें तो आपको क्वेश्चन जो वन टू फाइव के लिए हुआ था, तो जिस दिन एग्ज़ाम होनी थी उसी मॉर्निंग में मैंने सेट कराया था, और जिस पंद्रह क्वेश्चंस पूछे गए थे जिसमें से आठ, आठ क्वेश्चन डायरेक्ट जिस दिन सेट कराए थे और जिस दिन एग्ज़ाम था उसके मॉर्निंग में मैंने करा था, और डायरेक्ट ऑप्शन के साथ क्वेश्चन थे। इसलिए प्रूफ भी मैं दे चुका हूँ, प्रमाण भी। और आप कहाँ पढ़ रहे हैं नहीं पढ़ रहे हैं इससे हमको कोई लेना देना नहीं है। मेरा मोटो है आपके एग्ज़ाम में क्वेश्चन को टकरा देना, ठीक है। वो आप व्यूअर की तरफ मत जाइए, सब्सक्राइबर की तरफ मत जाइए, कंटेंट पे डिमांड देखिए, और जिसने एग्ज़ाम में मैक्सिमम से मैक्सिमम क्वेश्चन को टकराने का प्रयास किया है। तो आइए हम लोग सेट का आगाज़ करते हैं कुछ बातों के साथ। कौन सी बात है? वह बात जो आपके जीवन को एक नई ऊर्जा देने का काम करेगा। नसीब, ठीक है, नसीब और मुकद्दर की जो झंझट है, तो बहुत सारे दोस्त क्या करते हैं कि हम फेल्योर हो गए, मतलब शायद लक साथ नहीं दिया। लक फैक्टर होते ज़रूर हैं, लेकिन थोड़ी मेहनत अगर ईमानदारी से की जाए तो लक पे भी क्या हो जाता, हावी हो जाता। डिले होगा ज़रूर, लेट हो सकता है कामयाबी मिलने में, लेकिन ऐसा नहीं हो कि कामयाबी, वो अलग बात है कि जिस चीज़ के लिए आप एफर्ट लगा रहे हैं उसमें आपका ना मिले, लेकिन आपको इतना मैच्योरिटी ज़रूर हो जाएगी कि आप जो है उस फील्ड में आप महारत हासिल कर लेंगे। तो इसलिए हम लोग आते हैं, स्टार्ट करते हैं। नसीब तेरी हथेली पे है, तू अपना मुकद्दर मत ढूंढ। नसीब तेरी हथेली पे है, तू अपना मुकद्दर मत ढूंढ। अरे सीख उस समंदर से, अरे सीख उस समंदर से जो टकराने के लिए पत्थर को तलाश करता है। समंदर को टकराना होता है तो पत्थर से जा मिलता है। तो कहने का मतलब यह है कि नसीब जो है हथेली पे है, तू अपना मुकद्दर मत ढूंढ, अरे सीख उस समंदर से जो टकराने के लिए पत्थर को तलाश करता है। तो आइए हम लोग सेट पे आते हैं, ठीक है। क्या सेट है आपका? आज का सेट है केमिस्ट्री से संबंधित, यानी जो क्वेश्चंस पूछने का ट्रेंड रहा है बीपीएससी का, वो क्वेश्चंस आपका मैंने केमिस्ट्री का एक एक पोर्शन करके कंप्लीट कराने का प्रयास किया हूँ, ठीक है। क्वेश्चंस आपका है काय केंद्र घनीय, मतलब सॉलिड स्टेट में आपका ये पोर्शन आ रहा है कि बीसीसी होता body centre, body cubic centre, यानी जैसे एक क्यूब है ये हमारा, ठीक है, ये क्यूब बना हमारा, ये क्यूब बना तो इसका कुछ बॉडी सेंटर होंगे, तो यही कहता है अरेंजमेंट। अगर हम बॉडी सेंटर से अरेंजमेंट करेंगे तो जालक के लिए गोले की संकुलन क्षमता मतलब पैकिंग इफिशियंसी लगभग है। संकुलन क्षमता मतलब पैकिंग इफिशियंसी, क्षमता को तो समझ रहे, इफिशियंसी, पैकिंग इफिशियंसी। तो हमारे पास जो अरेंजमेंट होता है तीन तरह के होते हैं, एक होता है एफसीसी फेस क्यूबिक सेंटर, और एक होता है बीसीसी बॉडी क्यूबिक सेंटर, और एक होता है सिंपल क्यूबिक सेंटर एससीसी। इसमें पैकिंग फ्रैक्शन की बात आपसे पूछा है बीसीसी में, तो बीसीसी में फिर जब आप स्फीयर को अरेंज करिएगा तो लगभग लगभग 68% जो है जगह फुल हो जाएंगे। तो आपसे पूछा है कि पैकिंग एफिशिएंसी जो होता है बीसीसी में कितना होता है, तो 68% याद रखिएगा। क्वेश्चन फिर ट्विस्ट कर सकता है, पूछेगा कि बीसीसी में पैकिंग करने के बाद कितना जगह खाली रहती है, तो पैकिंग में कितना जगह यूज हुआ है 68%, और परसेंटेज होता है 100%, तो 68 जो है यूज हो गया तो बचा कितना हमारा 32%। बिल्कुल आपने सही कहा, तो 32% जो होता है ये एमपीटी होता है, खाली होता है, इसको भी माइंड में रखिएगा। क्वेश्चन हो सकता है क्योंकि सॉलिड स्टेट से हमेशा 2-3 क्वेश्चन पूछा गया, तो ये क्वेश्चन उसके आसपास डगमगाया जरूर है, तो इस बार मोर चांसेज है कि ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। चलिए वहीं पे बात अगर कर दे कि एफसीसी का पैकिंग इफिशियंसी कितना होता है, तो याद रखिएगा 74%, कितना 74%, एफसीसी का 74% यानी इतना पैक होगा, खाली कितना रह जाएगा, बिल्कुल आपने सही कहा 26% खाली रह जाएगा। वहीं पे बात करें सिंपल क्यूबिक की, तो ये 52.5 या 2 यानी 52 मान ही लीजिए, इतना ही यूज होता है, बाकी अब बच गया 48% ये एमपीटी रहता है। तो ये बा-, बात जो है माइंड में रखिएगा, क्योंकि क्वेश्चंस यूनिट सेल से पूछ चुका है, ठीक है ना। तो उम्मीद है कि इस पे क्वेश्चन को क्या करेगा, पूछने के चांसेस से पूछा जा सकता है। चलिए अगला प्रश्न में आते हम लोग।
एक बाहरी एन प्रकार अर्धचालक के लिए फर्मी स्तर होगा, तो फर्मी स्तर बाहरी से जब आता है तो ये कंडक्शन बैंड की तरफ मुड़ता है, कंडक्शन बैंड की तरफ मुड़ता है। एक होता है वैलेंस बैंड, एक होता है कंडक्शन बैंड, एक होता है इंसुलेटर बैंड, ठीक है। जब बाहरी से एन फैक्टर हमारा क्या कहने का मतलब है, नंबर ऑफ होल्स, एन क्या है, होल्स है। जब ये आता है तो ये कंडक्टर की तरफ झुकाव होता है, ठीक है ना, ये कंडक्टर की तरफ झुकाव, तो ये हमारा बैलेंस बैंड है और ये हमारा कंडक्शन बैंड है, इसके तरफ झुकाव होता है तो यही पूछा था चालन बैंड की ओर झुकता है, तो आपका आंसर जो है ये हो जाएगा। एन का मतलब समझिएगा क्या होता है, नंबर ऑफ होल्स कह लीजिए या नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कह लीजिए। और किसी भी कन-, अ, क्या कहते हैं, धार, अ, धातु से जब इलेक्ट्रॉन फ्लो करता है तो इसका मतलब क्या होता है, उसमें चालन, चालन प्रभाव होता है, ठीक है। चलिए, NaCl जालक में Na और Cl minus ion, Na plus ion और Cl minus ion की उपसहसंयोजन संख्या क्या है? तो जब ये जुड़ता है NaCl, स्टोइकोमेट्री आप जैसे सॉलिड स्टेट आप भले नहीं पढ़े होंगे तो वहाँ पे जो होता है एक अरेंजमेंट होता है, स्टॉकी इफेक्ट होता है, जहाँ पे NaCl जो अरेंजमेंट होता है NaCl कॉर्नर पे होता है, यानी सोडियम कहाँ होता है, कॉर्नर पे होता है, और Cl जो होता है वो बॉडी पे होता है। और इस सबका जो अटैचमेंट अरेंजमेंट होता है कोऑर्डिनेशन बॉन्ड से, इसी को कहा जाता है सहसंयोजन संख्या या बॉन्ड, यानी कोऑर्डिनेशन नंबर। तो कोऑर्डिनेशन नंबर जुड़ने की जो इसमें पॉसिबिलिटीज होती है, टोटल छः कोऑर्डिनेशन नंबर होते हैं, टोटल छः कोऑर्डिनेशन, छः इसका भी होता है और छः इसका भी होता है। तो आप याद रखिएगा कितना, सिक्स इस टू सिक्स, यानी कोऑर्डिनेशन संख्या जो होता है, सहसंयोजन संख्या कितने होते हैं, छः कॉमा छः होते हैं, ठीक है। चलिए आइए अगला प्रश्न में आते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है, क्रिस्टलोग्राफी में निम्नलिखित में से कौन सा फलक केंद्रित घनक केंद्रित घन जालक का वर्णन करता है? तो इसका मतलब ये हमारा केंद्रित सेंटर की तरफ, यानी हमारा क्यूब बना हुआ है तो क्यूब में हमारा जो सेंटर होगा एक ही सेंटर होगा। तो अगर एक सेंटर वाला देख लीजिए, एकक कोष्ठक, कोष्ठिका में प्रत्येक फलक के प्रत्येक कोण और केंद्र पर परमाणु वाला एक जालक होता है। B number option, A number देखिए तो एक जालक जिसमें केवल एकक कोष्ठिका के कोनों पर परमाणु होते हैं। दूसरा ऑप्शन देखिए, एकक कोष्ठिका में प्रत्येक फलक के प्रत्येक कोण और केंद्र पर परमाणु वाला एक जालक, एक जालक जिसके कोनों और एक कोष्ठिका के किनारे पर परमाणु होते हैं। यानी इसका मतलब क्रिस्टलोग्राफिक मतलब जब हम लोग क्रिस्टल फॉर्म करते हैं, ठीक है, तो एक सेंटर जब यहाँ पे सेंटर तो एक ही होगा, लेकिन इस कॉर्नर पे क्या होगा, कोनों पे अरेंजमेंट होगा परमाणु का। तो हमारा इस हिसाब से मोर सुपीरियर आंसर जो जा रहा है बी के तरफ जा रहा है, ठीक है, बी नंबर, यानी एक क्यूब में सेंटर एक होंगे और जब वो क्रिस्टलोग्राफी मतलब क्रिस्टल का फॉर्म लेगा तो उस पर जो परमाणु होंगे वो एटम्स यानी कॉर्नर पे जो है अरेंजमेंट हो जाएंगे, शिफ्टेड हो जाएगा। तो आपका जो ऑप्शन है B is the correct answer.
अल्कलिक हैलाइड को अल्कोहल में इस प्रकार परिवर्तित किया जाता है। तो एल्कलिक हैलाइड मतलब अल्काइल ग्रुप से कोई हैलोजन जुड़ा हुआ है, इसको बनाना कन्वर्ट करना अल्कोहल में, तो अब हो जाएगा ये आर ओ एच और प्लस एक्स जो है हमारा हैलाइड ग्रुप है। बताइए पहले अल्काइल से हैलोजन जुड़ा था, अब हैलोजन क्या हो गया, अलग हो गया। अलग को कहते हैं हम लोग ट्रांसफर या प्रतिस्थापना। क्या कहते हैं, प्रतिस्थापन या ट्रांसफर। तो हम लोग एल्काइल हैलाइड से जब अल्कोहल बनाएंगे तो ये जो विधि कहलाएगा प्रतिस्थापन कहलाएगा। तो answer B is the correct answer. ठीक है, चलिए जल के त्रिक बिंदु, जल के त्रिक बिंदु क्या होता है, जल के त्रिक बिंदु क्या होता है? तो आप देखे होंगे कि अगर मान लिया जाए प्रेशर और टेम्परेचर की बात करें, जल के त्रिक बिंदु वो कहते हैं जहां पे यानी जल का कितने रूप होते हैं, तीन, ठोस, द्रव और गैस। ट्रिपल पॉइंट इसको कहते हैं जहां पे ठोस भी मिल सकता हो, लिक्विड भी मिल सकता हो और गैस भी मिल सकता हो। यानी वाटर का वह पॉइंट, वह टेम्परेचर पॉइंट जहां पे सॉलिड सॉलिड अवस्था में हो, ठोस ठोस अवस्था में हो और द्रव द्रव अवस्था में हो। अगर इसको ठोस में टेम्परेचर बढ़ा दीजिएगा तो द्रव बन जाएगा, द्रव में टेम्परेचर बढ़ा दीजिएगा गैस बन जाएगा। ठीक है, अगर हम लोग टेम्परेचर को फिक्स एक पॉइंट पर रख लें या कांस्टेंट पर रख लें, यहाँ पे हमारा सबके लिए टेम्परेचर क्या है, फिक्स है। वह टेम्परेचर जहाँ पे ठोस ठोस अवस्था में है, द्रव द्रव अवस्था में हो और गैस गैस अवस्था में हो, उसी को हम लोग कहते हैं ट्रिपल पॉइंट या त्रिक पॉइंट। तो यानी हमारा आंसर क्या हो जाएगा, बर्फ द्रव, यानी बर्फ हमारा ठोस अवस्था में होता है, द्रव द्रव जल और जल वाष्प सह अस्तित्व में होता है। ठीक है, स्टेबिलिटी फॉर्म में होता है, तो इसी को हम लोग त्रिक पॉइंट्स कहते हैं। तो ये छः का जो है आपका A number is the correct answer. निम्नलिखित में से कौन सा द्रव प्रतिरोधी कोलाइड का उदाहरण नहीं है? प्रतिरोधी कोलाइड, कोलाइडल समझते हैं, जैसे अगर मान लीजिए कि पानी में बालू मिला दीजिए अगर, तो क्या बालू पानी से मिल जाएगा? एक समय तक वो क्या हो जाएगा, जब उसको हिलाएंगे, हिलाने के समय ऐसा लगेगा कि दोनों एक हो गया, लेकिन कुछ समय के बाद क्या हो जाएगा, वो बालू आपका नीचे बैठ जाएगा। तो भ्रमित हुआ, यानी बालू मिलना नहीं था लेकिन कुछ समय के लिए मिलता हुआ नजर आया, उसी को हम लोग कहते हैं कोलाइडल। ठीक है ना, तो ये हमारा जो प्रतिरोधी करता है आपका, बाकी सब कोलाइडल वाला हमारा है, लेकिन NaCl जो है ये हमारा प्रतिरोधी कोलाइडल है। तो ये आप आंसर NaCl को रखेंगे, NaCl को प्रतिरोधी कोलाइडल के रूप में जाना जाता है।
ये देखिए एक बाउंसर क्वेश्चन, ये बीपीएससी में कभी पूछेगा ही नहीं। ये नेट सीएसआईआर में पूछा हुआ क्वेश्चन कहाँ से इसमें टाइप हो गया है, ये कभी पूछेगा नहीं और बता भी दे तो आपको समझ में नहीं आएगा। ए फाइव आयन की निम्नतम अवस्था के लिए प्रकलित चुंबकीय आघूर्ण होता है, तो इसका जो आंसर हो जाएगा हमारा root thirty five by seven होगा। लेकिन ये पूछा है सी एस I R में, जे आर एफ जानते ही आप, नेट जे आर एफ, उसमें पूछा है, बीपीएससी में नहीं पूछेगा, पीजी लेवल का क्वेश्चन है, इसको हटा दीजिए। लेकिन आंसर अगर ए फाइव में तो इसको याद रख लीजिए root under thirty five by seven, ठीक है। चलिए, परमाणविक पद प्रतीक फोर एफ से संगत माइक्रोस्टेट, ये भी बाउंसर क्वेश्चन आ गया आपका। माइक्रोस्टेट भी निकालने को आपको जो है फार्मूला जो है एल प्लस एस, आप ये हमारा एंगुलर मोमेंटम होता है, ठीक है, और एस स्पाइन होता है, ये जानते ही है, ठीक है। ये भी क्वेश्चन आपका नहीं पूछेगा, लेकिन आप जो है थोड़ा सा जान लीजिए एल का वैल्यू अगर मान लीजिए ये हमारा पी है तो ये होता हमारा इस ऑर्बिटल का वैल्यू होता है प्लस वन, इसका होता है जीरो और इसका होता है माइनस वन। एस की बात करिए तो हमारा क्या होता बोलिए जीरो, और डी की बात करिए तो डी में हमारा होता है पाँच, इसका वैल्यू होता है प्लस टू, इसका होता है प्लस वन, ये zero minus one minus two. F की बात करिए सब ऑर्बिटल्स की जो वैल्यू होता है इन्हें एक ऑर्बिटल का कितना वैल्यू होगा लिया जाएगा, ठीक है। सात को बनाइए, एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो इसका होता plus three plus two plus one zero minus one minus two minus three. तो ये सब चीज़ें हैं जो निकलेगा हमारा, ठीक है। एंगुलर ये हमारा क्या होता है, एल जो होता है प्लस एल से लेकर के माइनस एल तक वैल्यू होता है हमारा। इतना डेप्थ में आपको जाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, इतना डेप्थ में क्वेश्चन पूछे। हाँ इलेवन ट्वेल्थ वाले अगर कोई हैं तो उनको पूछ सकता है, ठीक है ना, उनको पूछ सकता है। कौन सी क्रियाविधि में धातु संकुलन में लिगेंड का प्रतिस्थापना उपसहसंयोजन संख्याओं को बनाए रखते हुए किया जाता है? तो याद रखिए ये विनिमय तंत्र होता है, कोऑर्डिनेटिंग है ना, ऑक्सीडेशन नंबर जो ऐड होता है जिसको हम लोग क्या कहते हैं, चिलेशन कहते हैं, चिलेटिंग कहते हैं। तो विनिमय तंत्र के द्वारा आपस में जुड़े रहते हैं, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आते हैं। एस एफ सिक्स में सल्फर का ऑक्सीकरण अवस्था है, एस एफ सिक्स में, तो आप यानी सल्फर एस एफ सिक्स में आपका सल्फर का ऑक्सीडेशन नंबर पूछा है, तो याद रखिए कि इस पे कोई चार्ज है क्या, नहीं है, इसका पूछा तो इसको ऐसे रहने दीजिए। और एक फ्लोरीन का होता है माइनस वन, कितना फ्लोरीन है, छः फ्लोरीन है, प्लस माइनस वन इंटू सिक्स करिए, क्या इस पर कोई चार्ज है? तो आपको दिख रहा होगा कोई चार्ज नहीं, तो ये हो जाएगा हमारा जीरो। तो एस माइनस सिक्स बराबर कितना? जीरो, तो एस बराबर कितना हो जाएगा? प्लस सिक्स। ये सल्फर का oxidation number S F six में हमारा प्लस सिक्स आ गया, ठीक है। चलिए आइए अगला प्रश्न, पी सी एल फाइव का ज्यामितीय आकार क्या होता है? तो पी सी एल फाइव का जो होता है, बस डायरेक्ट याद रखिए, ट्राइगोनल बाइपिरामिड होता है, ट्राइगोनल बाइपिरामिडल होता है, ठीक है। चलिए अगर ज्योमेट्री पूछना चाहते हैं इसका तो ये हो जाएगा S P three D two, S P three D two, इसको हम लोग ज्यामिति कहते हैं, ज्योमेट्री सॉरी हाइब्रिडाइजेशन कहते हैं इसको। क्या कहते हैं? हाइब्रिडाइजेशन, हाइब्रिडाइजेशन, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपका है, निम्नलिखित में से कौन पी ब्लॉक तत्व नहीं है? तो पी ब्लॉक तत्व आपका जो है मैग्नीशियम आपका दिख रहा नहीं है, बाकी सब पी ब्लॉक है, तो आपका मैग्नीशियम हो जाएगा आंसर। यानी पी ब्लॉक डिसाइड करने का क्या तरीका है, जब हम कॉन्फ़िगरेशन करेंगे लास्ट इलेक्ट्रॉन अगर पी ब्लॉक में जा रहा है तो उसको हम लोग कहेंगे क्या, बोलिए क्या बोलेंगे? पी ब्लॉक एलिमेंट्स। निम्नलिखित में से किसका बंधन कोण सबसे अधिक है? तो सबसे अधिक इसमें सबसे ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव कौन है? फ्लोरीन है। तो जिसका ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी उसमें बॉन्ड लेंथ जो होगा या बॉन्ड एंगल जो होगा मैक्सिमम होगा, ये याद रखिएगा। यानी बॉन्ड एंगल ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, जिसका ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी उसका बॉन्ड एंगल ज़्यादा, सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जो हमारा होता है वो फ्लोरीन का ही होता है, ठीक है। चलिए विचार विचारकीय, विचारकीय नहीं है ये, विचारकीय, विचार, ओह, विक्षारकीय अम्ल है, इसको कहते हैं हम लोग S three P O four को हम लोग विक्षारकीय अम्ल कहते हैं, S three P O four, ठीक है। चलिए एक्स ई एफ टू के अणु की आकृति होती है एक्स ई एफ टू, तो ये जो अरेंजमेंट होता है लीनियर होता है, क्या होता है? लीनियर होता है, तो इसको हम लोग रेखीय कहेंगे। क्या कहेंगे? रेखीय कहेंगे, ठीक है। चलिए सफेद फास्फोरस पी अणु में इनमें से क्या सही नहीं है?
सिक्स पीपी सिंगल बॉन्ड होता है, ये होता है। फोर पीपी सिंगल बॉन्ड होता है, ये भी होता है जब अरेंजमेंट करेंगे तो। चार लोन पेयर इलेक्ट्रॉन होता है, ये नहीं होता है। चार पीपी बॉन्ड कौन सिक्सटी डिग्री ये होता है, ये भी होता है। आपका नहीं होने वाला आपका, चूंकि चार लोन पेयर नहीं होता, फास्फोरस के पास एक ही लोन पेयर है, और जब बॉन्डिंग में आ जाएगा तो वो भी लोन पेयर गायब हो जाता है। लेकिन ऐसे अगर फास्फोरस के बारे में पूछे तो एक लोन पेयर बताइएगा, क्या करिएगा, एक लोन पेयर बताइएगा। चलिए, निम्नलिखित में से सबसे प्रबल अम्ल कौन है? सबसे प्रबल अम्ल तो जिसका साइज बड़ा होगा, यहां भी ट्रिक लिख लीजिएगा, जिसका आकार ज्यादा बड़ा वो हमारा लेस एसिडिक होगा, लेस एसिडिक, कम अम्लीय होगा। साइज की बात करेंगे तो फ्लोरीन की साइज कम होती है, उसके बाद क्लोरीन की, उसके बाद ब्रोमीन की, उसके बाद आयोडीन। सबसे ज़्यादा साइज हमारा आयोडीन का है, ऐसे आ रहा है तो हमारा साइज जो है बढ़ रहा है, ठीक है। तो ये हमारा लेस एसिडिक हो जाएगा। मोर एसिडिक की बात करें तो ये मोर एसिडिक हो जाएगा, ठीक है। तरीका को पकड़ते चलेंगे, कंफ्यूजन कहीं नहीं होगा। रटिएगा, फंसिएगा, समझिएगा, सिलेक्शन पक्का है, ठीक है। चलिए, पी ऑर्बिटल का आकार होता है तो पी ऑर्बिटल जो होता है हमारा कुछ इस प्रकार होता है, ठीक है। आपने देखा होगा डमरू, डमरू टाइप का होता है तो उसी को हम लोग कहते हैं डम्बल। क्या कहते हैं? डम्बल, ठीक है ना। चलिए इसको बना लीजिए डम्बल आकार का। गंधक का फ्लोरीन की अधिकता में बनने वाला उत्पाद है, तो गंधक का फ्लोरीन की अधिकता में बनने वाला उत्पाद है। अगर फ्लोरीन की मात्रा ज़्यादा है तो ये बनेगा हमारा एस एफ सिक्स बनेगा। क्या बनेगा? एस एफ सिक्स बनेगा, क्योंकि सल्फर का oxidation number plus six maximum हो रहा है और यहाँ कह दिया कि फ्लोरीन की अधिकता से, तो अधिकता से हमारा जो बनेगा गंधक, गंधक बोलते जनरली हम लोग सल्फर को है, तो आपका ये बनने वाला ये है क्या बोलिए, एस एफ सिक्स। अम्लराज का एक मिश्रण है, अम्लराज एक्वारेजिया, तो एक्वारेजिया जो मिश्रण है किसका है? एच सी एल और एच एन ओ थ्री का, एच एन ओ थ्री का, ठीक है। तो जिसमें एच सी एल की मात्रा कितना तीन और नाइट्रिक एसिड का मात्रा कितना वन, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा? ए नंबर था करेक्ट आंसर। हीरे में कार्बन का संकरण है, तो हीरे में कार्बन का जो होता है एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन होता है, संकरण हाइब्रिडाइजेशन, हाइब्रिडाइजेशन कार्बन का जो हाइब्रिडाइजेशन होता है कितना होता है एस पी थ्री, गोताखोर O2 के साथ मिलकर ले जाती है, क्या लेके जाती है? तो याद रखिएगा, गोताखोर को जो है ऑक्सीजन के साथ साथ हीलियम को दिया जाता है। किसको दिया जाता है? हीलियम को दिया जाता है। सर्वाधिक विसरण क्षमता पाई जाती है, सर्वाधिक डिफ्यू जो है डिफ्यूजन किसमें पाई जाती है? तो याद रखिए ये हीलियम में भी पाया जाता है। सॉरी नियॉन बोला गया, हीलियम किसमें? हीलियम में। विसरण मतलब फैलाव, डिफ्यूजन हल्का होता है। सबसे हल्का गैस कौन? हीलियम गैस होता है। इसलिए आप देखे होंगे गुब्बारा वगैरह, तो गुब्बारा जो बेचा जाता है, एक गुब्बारा को आप जब अपना एयर फिल करिएगा तो आप उसका होता है गुब्बारा नीचे की ओर रहेगा, लेकिन उसी गुब्बारा में जब हीलियम फिल कर दीजिएगा तो गुब्बारा ऊपर की ओर जाएगा। इससे ये पता चला कि हीलियम बहुत हल्का होता है और ये भागना चाहता है, और गैस की टेंडेंसी ही होती है भागने की और भगाने की। बिल्कुल आप समझदार समझ सकते हैं इस चीज़ को, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, हीलियम का मुख्य स्रोत क्या है? तो हीलियम का मुख्य स्रोत जो है ये सूर्य है, सन, ठीक है। चलिए और भी क्वेश्चन है क्या इसमें? नहीं, अब क्वेश्चन नहीं है। ये 25 क्वेश्चन के साथ आज का सेट होता है कंप्लीट। अभी तक अपने साथियों को Gyan Ghar यूट्यूब चैनल से नहीं जोड़े हैं तो प्लीज़ जोड़ने की कोशिश करें, क्योंकि जो क्वेश्चन कराई जा रही है, जो सेट कराया जा रहा है, बहुत ही बेनिफिशियल है। जब आप एग्ज़ाम देने जाएंगे तो पता चलेगा। अभी से क्या बताएं हम आपको, जब आप एग्ज़ाम देखिएगा, जब एग्ज़ाम देने जाएंगे तब जाकर के पता चलेगा कि सारे क्वेश्चन के सारे के सारे क्वेश्चंस किए हुए हैं और सारा क्वेश्चंस प्रैक्टिस जो है Gyan Ghar यूट्यूब चैनल से कराया गया है। इसलिए कोई साथी छूट ना जाए, कोई रह ना जाए, इसलिए पूरी प्रयास है कि सिलेक्शन होना और सिलेक्शन होना ही है, सिलेक्शन पक्का है। तो Gyan Ghar यूट्यूब चैनल के साथ बने रहें। Thank you, thank you so much. जय हिंद साथियों।